तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग Urduqawaid का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जहां से आप लोगों के एग्जाम में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है। fail बाबा को पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, उर्दू में fail के बारे में आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं हम लोग, क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को ऑलरेडी fail के बारे में बहुत सारी चीज़ें बता भी चुकी हूँ और फिर आप लोग सोच रहे होंगे कि फिर दोबारा मैं fail के बारे में क्यों पढ़ाना स्टार्ट कर दी। ये इसलिए क्योंकि जो fail है ना, कहीं पर fail की तीन किस्में दिखाता है, किसी किसी किताब में fail की छः किस्में दिखाता है। इसीलिए fail के बारे में डीपली जानना आप लोगों के लिए ज़रूरी है और कहीं से भी क्वेश्चन आप लोग के एग्ज़ाम में पूछ देता है, इसीलिए इसके बारे में डीपली जानना ज़रूरी है। fail के बारे में मैं आप लोग को क्या बताई थी कि fail की ज़माना के लिहाज से तीन किस्में होती है। fail का मतलब वर्ब यानी कि काम, क्रिया को ही, काम को ही fail कहते हैं। और ज़माना यानी कि टेंस के लिहाज से fail की तीन किस्में होती है, failmazi, fail हाल और failmustaqbil। ये मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी कहीं कहीं Urdu qawaid के किताब में fail की ज़माना के लिहाज से छः किस्में, ज़माना के लिहाज से छः किस्में बताता है कि ज़माना के लिहाज से fail की छः किस्में यानी कि छः टाइप होता है। अब लो कहीं कहीं तीन, कहीं कहीं छः, इसमें स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन अब क्या करें, अब यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ देता है और वहाँ से भी क्वेश्चन पूछ देता है, इसीलिए दोनों में आप लोगों को पढ़ा दी। तीन किस्मों को तो ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अब आज की इस वीडियो में fail की छः के छः टाइप यानी कि इन सभी टाइप को एक एक करके समझेंगे एकदम डीपली। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, स्टार्टिंग में आप लोगों को बता दूं, आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि मैं जो कुछ भी बोर्ड पर लिख रही हूँ आप लोगों को धुंधला दिखाई दे रहा है, साफ नहीं दिखाई दे रहा है। वो इसलिए क्योंकि आप लोगों का वीडियो का जो क्वालिटी है वो लो है। आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए। वीडियो के कोने में यहाँ पर थ्री डॉट आता है, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो वीडियो का क्वालिटी बढ़ाने और घटाने का ऑप्शन आता है। तो सेवन ट्वेंटी नहीं तो फोर एटी पिक्सल में करके देखेंगे तो वीडियो एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा और जो भी मैं बोर्ड पर लिखी हूँ एकदम साफ साफ दिखाई देगा। और यहाँ तक कि वीडियो की स्पीड बढ़ाने और घटाने का भी ऑप्शन आता है, ठीक है। जूमिंग का भी यूट्यूब ने सिस्टम दे दिया है। तो इतने सारे फीचर्स यूट्यूब ने दिया है, आप लोग फ़ायदा उठाइए, जूम भी कर सकते हैं, वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिए, एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा, ठीक है। ज़माना के लिहाज से fail की छः किस्में हैं। इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को बताई थी कि ज़माना के लिहाज से fail की तीन किस्में हैं, failmazi, fail हाल और failmustaqbil। लेकिन कहीं कहीं दे देता है कि ज़माना के लिहाज से fail की छः किस्में हैं। कौन कौन सा? पहला है failmazi, दूसरा है fail हाल, तीसरा है failmustaqbil, चौथा है failmazari, यहाँ पर लिख दे रही हूँ, ठीक है। पांचवा है faelamr और छठा है fael nahi। तो ये छः किस्में, छः टाइप है fail के, और इसके बारे में इन सभी टाइप को आप लोग को डीपली पढ़ना होगा, क्योंकि यहाँ से आप लोग के एग्जाम में चाहे टेंथ क्लास हो या फिर ट्वेल्थ क्लास हो, यहाँ पर से क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। तो समझिए, failmazi तो आप लोग जानते ही हैं, वैसा fail वैसा काम यानी कि वैसी क्रिया जो पास्ट टाइम में हो चुकी हो, यानी कि गुजरे हुए ज़माने में, गुजरे हुए समय में जो काम हो चुका हो उस काम को, उस fail को कहते हैं failmazi। जैसे कि महमूद आया था, यानी कि आने का काम हो चुका है, पास्ट टाइम में, गुजरे हुए वक्त में, गुजरे हुए ज़माने में ये काम हो चुका है, यानी कि माजी में ये क्रिया हो चुकी है। तो ये क्या हो जाएगा, महमूद आया था, ये काम, ये fail क्या हो जाएगा, failmazi कहलाएगा। महमूद आ चुका है, ठीक है, यानी कि ये काम हो चुका है, महमूद आ चुका है, महमूद खा चुका है, महमूद आया था, वह जाती थी। तो ये जितना भी एग्जाम्पल है ये सभी एग्जाम्पल failmazi का है, क्योंकि इससे पता चल रहा है कि क्रिया हो चुकी है पास्ट टाइम में, ठीक है। और उसके बाद से दूसरा है fail हाल। Fail हाल उस fail को कहते हैं, उस काम को कहते हैं जो अभी हाल में हो रहा है, यानी कि प्रेजेंट में जो काम हो रहा है, अभी के समय में, अभी मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ ना, ये काम हो रहा है, तो इस क्रिया को बोलेंगे fail हाल, ठीक है। महमूद आ रहा है, महमूद आता है, ठीक है, महमूद जा रहा है, महमूद सो रहा है, तो काम अभी हो रहा है, ये सारा एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, fail हाल का एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है, जो कि प्रेजेंट में काम होता है, उस fail को fail हाल कहते हैं। उसके बाद से failmustaqbil, ये ये तीनों तो आप लोग जान ही चुके हैं क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में भी मैं आप लोग को बताई थी। तो fail failmustaqbil उस तरह के fail को कहते हैं जो fail फ्यूचर में होने वाला हो, यानी कि आने वाले समय में जो काम किया जाएगा उस काम को कहा जाता है failmustaqbil, यानी कि मुस्तकबिल में होने वाले fail को, काम को failmustaqbil कहते हैं। जैसे कि महमूद आएगा, यानी कि आने का काम आने वाले समय में होगा, ठीक है ना, यानी कि काम आने वाले फ्यूचर में होगा, तो इस महमूद आएगा ये क्या हो जाएगा, fail failmustaqbil कहलाएगा। उसके बाद से है चौथा failmazari। उस तरह के fail को कहते हैं जो fail प्रेजेंट और फ्यूचर, देखिए शॉर्टकट में मैं यहाँ पर प्रेजेंट लिख दी हूँ और फ्यूचर लिख दी हूँ। जो प्रेजेंट और फ्यूचर में जिस fail का होना पता चले, होना मालूम हो, उस fail को कहा जाता है failmazari। जैसे कि महमूद आए, तो महमूद आए से क्या पता चल रहा है, महमूद अभी आए या फिर बाद में आए, यानी कि ये काम प्रेजेंट में हो या फिर फ्यूचर में हो, तो इस काम को, इस क्रिया को, इस fail को क्या कहेंगे, failmazari कहेंगे। महमूद आए, महमूद जाए, अभी जाए या फिर बाद में जाए, ठीक है, हम हम सब करें, मैं ये करूं, अभी करूं कि बाद में करूं, तो जो काम का होना प्रेजेंट और फ्यूचर में पता चले, मतलब दोनों मिक्स हो, मौजूदा और आइंदा, यानी कि आने वाले ज़माने में जिस काम का होना मालूम हो उस काम को कहते हैं failmazari। तो महमूद आए हो गया failmazari का एग्जाम्पल। उसी तरह है faelamr। Faelamr उस fail को कहते हैं जिस fail को करने के लिए हुक्म दिया जाए। जैसे कि तुम इधर आओ, हुक्म दिया जा रहा है ना, ऑर्डर दिया जा रहा है। देखिए यहाँ पर ऑर्डर मैं लिख दी हूँ, तुम इधर आओ, तुम एक गिलास पानी लेकर आओ, मुझे खाना खिलाओ, मेरा पैर दबाओ, ठीक है, हाथ दबाओ, सर दबाओ, गला दबा दो, ठीक है। तो faelamr जिसमें ऑर्डर हो, यानी कि जिस काम को ऑर्डर दिया जाए करने के लिए, उस काम को कहते हैं क्या, faelamr। तो तुम इधर आओ, तुम जाओ, तुम वहाँ जाओ, यहाँ आओ, ये सब एग्जाम्पल हो गया faelamr का। और छठा लास्ट है, बहुत ज़्यादा आसान, fael nahi। उस तरह के fail को कहते हैं जिसमें ऑर्डर तो हो, यानी कि हुक्म तो हो, लेकिन किसी काम को करने के लिए नहीं, बल्कि किसी काम को नहीं करने के लिए, यानी कि जिस काम को नहीं करने के लिए ऑर्डर दिया जाए उस काम को कहते हैं, उस fail को कहते हैं fael nahi। तो देखिए faelamr और fael nahi में थोड़ा सा का अंतर है। Faelamr में भी ऑर्डर होता है, बस इसमें काम को करने के लिए ऑर्डर दिया जाता है। लेकिन fail nahi में इसमें भी ऑर्डर होता है, लेकिन काम को नहीं करने के लिए ऑर्डर। जैसे कि तुम मत आओ, तुम मुझे फ़ोन मत करो, तुम मेरा पैर मत दबाओ, तुम एक गिलास पानी मत लेकर आओ, तुम इधर मत आओ, तुम वहाँ मत जाओ। तो यहाँ पर नहीं करने के लिए ऑर्डर दिया जाए, काम को नहीं करने के लिए ऑर्डर दिया जा रहा है ना, तो इस तरह के fail, इस तरह के काम को कहेंगे क्या, fail nahi. तो इस fail nahi में भी ऑर्डर होता है, बस नहीं करने के लिए, यानी कि काम को नहीं करने के लिए, ठीक है ना। तो इसको क्या बोलेंगे, fail nahi. तो यहाँ पर ऑर्डर तो लिख दे रही हूँ, काम नहीं करने के लिए, order to don't do anything, ठीक है, नहीं करने के लिए, fail nahi करने के लिए, यहाँ पर काम नहीं करने के लिए ऑर्डर, शॉर्टकट यहाँ पर लिख दे रही हूँ ताकि आप लोग को पता चल जाए। काम नहीं करने के लिए जिसमें ऑर्डर दिया जाए उसे कहते हैं fail nahi, ठीक है। वैसे आप लोगों का कमेंट आ रहा था कि मैं डिफिनेशन नहीं लिखवा रही हूँ, मैं इसलिए डिफिनेशन नहीं लिखा रही हूँ, मैं चाहूँ तो failmazi, failhal, failmustaqbil का डिफिनेशन, परिभाषा लिखवा दूँ, आप लोगों का कमेंट भी आ रहा था, लेकिन मैं इसलिए डिफिनेशन नहीं लिखवा रही हूँ क्योंकि जो भी पॉइंट है, जो भी टॉपिक है, मैं अपनी ज़ुबान से ही आप लोगों को समझा दे रही हूँ। और अगर आप लोगों को समझ में आ जा रहा है मैं, तो मेरी बातों को ही आप लोग सुनकर परिभाषा लिख सकते हैं। मान लीजिए अगर आप लोग को लिखना है failmazi किसे कहते हैं, तो आप डिफिनेशन खुद से ही तैयार कर सकते हैं। समझ गए हैं कि failmazi किसे कहते हैं, कि वैसा fail जो माजी में हो चुका हो, ठीक है, यानी कि पास्ट टाइम में जो fail, जो काम हो चुका है उसको कहते हैं failmazi। अगर समझ गए तो खुद से डिफिनेशन नहीं तैयार कर सकते हैं, यानी कि माजी में, गुजरे हुए वक्त में जिस fail का होना पता चले उस fail को कहते हैं failmazi। तो इस तरह आप लोग खुद से डिफिनेशन लिख सकते हैं अगर समझ गए हैं तो, ठीक है। तो I hope, इसीलिए मैं डिफिनेशन नहीं लिखवाती हूँ, चीज़ें समझना इंपॉर्टेंट है, बाकी तो डिफिनेशन आप लोग खुद से ही तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हर एक एक पॉइंट समझ में आया है, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। देखिए जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ समझ में आता है तो तुरंत लाइक कर दिया करें और शेयर कर दिया करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ठीक है। तो चलिए इसके अगले टॉपिक को हम लोग अगले वीडियो में समझेंगे। जो भी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो मैं आप लोग को कवर कराते चल रही हूँ, लगभग पॉइंट को, लगभग टॉपिक को हम लोग कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं, लाइक नहीं किए हैं, तो लाइक ज़रूर करें और शेयर जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा कर दें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।